पीपल के ब्रक्ष को सनिवार को छुना चाहिए और नहीं चुना चाहिए बांकि आप छे दिन खूप छुईए प्रणाम करिए प्रदिक्षना करिए जल चड़ाईए दीप लगाईए अब वो कथा लंबी है हम संचिप्त बतला दें कि लक्षमी जी की एक बड़ी बहन है ज राज गई तो भगवान ने कहा था कि तुम रवीवार को प्रमुखता से यहां ब्राज होगी और रवीवार को मैं तुमसे मिलने आऊंगा तो रवीवार के दिन तुम्हें को जो पीपल को इस परस करेगा तो दरद्रा उसके घर में पहुंच जाएगी तो इसलिए पीपल के अब ब्रक्ष को रवीवार को इस परस नहीं करते कि घर में दुर्दृता हा जाएगी पुरान का प्रमान है बाकी पीपल के ब्रक्ष में और किसी दिन भी कोई दिस्यद नहीं है नित्य प्रति आप परिक्रमा कर सकते हैं इस परस कर सकते हैं पूजन और प्रणाम कर सकत जोड़ तो धी उध्यापन की मित्धि जो है उसमें2 दिनकी पूजा का ब्रधान है एक अधसी के दिन भगवान का सहस्त्रार्चन पूजण पंचामरतव शेकादी हसा get ब्राहमन भोजन एक दिन ब्राहमनों के जोड़े को फलाहर कराया जाता है और अगले दिन ब्राहमनों के जोड़ों को 26 जोड़े रखे जाते हैं एक दिन भलार और अगले दिन भोजन कराया जाता है हर वर्स हम लोग साल में दो तीन वारी हां एकादसी उद्यापन होता है त सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सब से पहले और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूलें